To our YouTube channel learn services. This is Gunjan Gupta और मैं आपको Current Affairs के सारे टॉपिक्स क्लियर करवाऊंगी। यहाँ पर आपको Current Affairs की सारी जानकारियाँ मिलेंगी और आप यहाँ पर सारे के सारे चीज़ों को रिवाइज़ करेंगे, मेरे साथ रिवाइज़ करेंगे। अगर आपको चीज़ें याद हैं तो मेरे साथ रिवाइज़ करेंगे, नहीं तो आप क्या करेंगे, आप उन चीज़ों को एक बार ज़रूर लिखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज का वीडियो। आज हम Current Affairs फरवरी मंथ के 21 और 22 डे के पढ़ेंगे। तो सबसे फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अभी मानव अधिकार परिषद सलाहकार समिति के पहले भारतीय अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? आपके पास ऑप्शन है सुभाष छाबड़ा, इन्नी बंसल, ये बिन्नी बंसल है, संजय गुप्ता या फिर अजय मल्होत्रा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अजय मल्होत्रा। अजय मल्होत्रा को अभी मानव अधिकार परिषद सलाहकार समिति के पहले भारतीय अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? अजय मल्होत्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अभी किसने internet messaging platform instant instant messaging platform Sandesh launch किया है? आपके पास ऑप्शन है नीति आयोग, रेल मंत्रालय, एनआईसी या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा एनआईसी। अब एनआईसी, एनआईसी ने इंस्टेंट मैसेजिंग प्लेटफॉर्म संदेश को लॉन्च किया है। तो यहाँ पर एनआईसी के बारे में हम जान लेते हैं। एनआईसी, एनआईसी का फुल फॉर्म होता है नेटवर्क इंटरफेस कंट्रोलर। यहाँ पे आप सी की जगह कार्ड भी कभी-कभी यूज़ हो जाता है और ये जो होता है ये लैन में यूज़ होता है, मीन्स लोकल एरिया नेटवर्क में इसका यूज़ किया जाता है। किस, किस, किसने प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है? एनआईसी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अभी केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस राज्य में हाइड्रो इलेक्ट्रॉनिक के परियोजना को मंजूरी दी है? आपके पास ऑप्शन है चंडीगढ़, जम्मू एंड कश्मीर, लद्दाख या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जम्मू एंड कश्मीर। जम्मू एंड कश्मीर में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने हाइड्रो इलेक्ट्रॉनिक की परियोजना को मंजूरी दी है। अब यहाँ पर बात आ गई है जम्मू एंड कश्मीर की, तो हम इसके बारे में ज़रूर डिस्कस करेंगे। जम्मू एंड कश्मीर, जम्मू एंड कश्मीर की जो राजधानी है वो श्रीनगर होती है गर्मियों में, और ठंडी में, ठंडी में होती है जम्मू। तो आप इसी से याद कर सकते हैं, जैसे summer, S for summer, S for Srinagar, ठीक है। और, और शीत ऋतु में हम क्या हो जाते हैं, जम जाते हैं, तो जम से जम्मू, ठीक है। तो आप इस तरह से याद रख सकते हैं। लेफ्टिनेंट गवर्नर है जम्मू एंड कश्मीर के मनोज सिन्हा, और यहाँ पर है चिनाब नदी, चिनाब नदी पर स्थित है ये जो हमारा हाइड्रो इलेक्ट्रॉनिक परियोजना है, ये कौन सी नदी पर स्थित रहेगा? चिनाब नदी पर स्थित है। कितने मेगा, मेगावाट इसमें लगे हैं? हाइड्रो इलेक्ट्रॉनिक कितने मेगावाट का है? 850 मेगावाट का रहेगा। और कितने करोड़ इसमें निवेश किए गए हैं आपको ये भी याद रखना है, पंद्रह हज़ार दो सौ इक्यासी पॉइंट नाइन फोर करोड़ इसके अंदर निवेश किया गया है, ठीक है।
अब यहाँ पर जम्मू एंड कश्मीर के बारे में हम और भी जानकारियाँ लेंगे, जैसे यहाँ पे दाची दाची गाम दाची गाम उद् राष्ट्रीय उद्यान है, सलीम अली राष्ट्रीय उद्यान है और डल झील बहुत ही फेमस है यहाँ पर जम्मू एंड कश्मीर में। तो ये हो गई जम्मू एंड कश्मीर की बात। जम्मू एंड कश्मीर में ही क्या कर रहे हैं, हाइड्रो इलेक्ट्रॉनिक परियोजना को मंजूरी दी है किसने, मंत्रिमंडल ने, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने। अभी पी धनकेसरन को किस राज्य का सूचना आयोग नियुक्त किया गया है? इनका नाम याद रखना है आपको, इनका नाम क्या है, पी धनकेसरन। इन आपके पास ऑप्शन है पंजाब, तमिलनाडु, केरल या फिर कर्नाटक। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा तमिलनाडु। तमिलनाडु तमिलनाडु के जो तमिलनाडु के जो सूचना आयुक्त सूचना आयुक्त के आयुक्त नियुक्त किए गए हैं किसको, धन पी धनकेश्वरन को। अब यहाँ पर तमिलनाडु की बात आ गई है तो तमिलनाडु के बारे में हम जान लेते हैं। तमिलनाडु तमिलनाडु की राजधानी है चेन्नई। तमिलनाडु के मुख्यमंत्री हैं के पलानीस्वामी और तमिलनाडु के राज्यपाल हैं बनवारी लाल पुरोहित। तो ये जब भी आपको राज्य का नाम आएगा आपको तीन चीज़ें याद रखनी है जो कि मैं रोज़ रोज़ आपको रिवाइज कर, रिवाइज करवाती हूँ। अगर आपको ये चीज़ें याद हैं तो मेरे साथ आप दोहराया कीजिए, मेरे साथ रिवाइज़ किया कीजिए। अगर आपको ये चीज़ें याद नहीं है तो एक जगह लिख लीजिए, लिखने के बाद आप उसको मेरे साथ रिवाइज़ करेंगे, आपको ऑलरेडी चीज़ें टाइम टू टाइम याद होती जाएंगी। अभी किस देश ने घोषणा की है कि वह खुला बाजार, खुला आसमान संधि छोड़ रहा है? अभी एक देश ने घोषणा की है कि वह क्या छोड़ रहा है, खुला आसमान जो संधि है वो छोड़ रहा है। आपके पास ऑप्शन है चीन, रूस, अमेरिका या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा रूस। रूस ने घोषणा की है कि वह खुला आसमान संधि छोड़ रहा है। अब ये क्या होता है खुला आसमान संधि, इसको इंग्लिश में कहते हैं ओपन स्काईज ट्रीटी। इसकी, इसके अंदर तीस देशों की ये संधि होती है, लेकिन रूस ने घोषणा कर दी है कि वो इसमें इसका अब पार्टिसिपेशन नहीं रहेगा, इसमें पार्टिसिपेट नहीं करेगा। ठीक है, अब रूस की बात आ गई तो हम रूस के बारे में जानेंगे। रूस, रूस की राजधानी है मास्को, रूस के राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर पुतिन और मुद्रा, मुद्रा है रूस की रूबल। तो आप याद रखिएगा रूस से रूस और रूस से रूबल। तो इस तरीके से आप चीज़ों को रिलेट कर करके याद कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अभी किस राज्य के मुख्यमंत्री ने देश की पहली छोटी विमान एयर टैक्सी सेवा का उद्घाटन किया है? आपके पास ऑप्शन है हरियाणा, छत्तीसगढ़, कर्नाटक या फिर केरल। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हरियाणा। हरियाणा राज्य के मुख्यमंत्री ने देश की पहली छोटी विमान एयर टैक्सी सेवा का उद्घाटन किया है। अब यहाँ पे हरियाणा की बात आ गई तो हरियाणा के बारे में हम जरूर डिस्कस करेंगे, लेकिन आपको एक बात यहाँ बता दूं मैं कि यहाँ पर मैंने जितने भी ऑप्शंस रखे हैं इन सब का स्थापना दिवस एक नवंबर को मनाया जाता है। ठीक है, यहाँ पे हरियाणा, छत्तीसगढ़, कर्नाटक, केरल सबका चारों के चारों राज्यों का स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? एक नवंबर को मनाया जाता है। इसके अलावा उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश भी आते हैं, उनका भी स्थापना दिवस एक नवंबर को ही मनाया जाता है। अब हरियाणा की बात आ गई तो हम हरियाणा के बारे में ज़रूर डिस्कस करेंगे। हरियाणा हरियाणा की स्थापना हुई थी एक दिसंबर, एक नवंबर को, एक नवंबर को और राजधानी है चंडीगढ़। हरियाणा के मुख्यमंत्री हैं मनोहर लाल खट्टर और राज्यपाल है सत्यनारायण देव सत्यनारायण आर्य। आपको इनका नाम याद रखना है। किसी भी राज्य का राजधानी, मुख्यमंत्री और राज्यपाल का नाम जरूर याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अभी किस देश की राष्ट्रपति जो बिडेन जो बिडेन ने शपथ ली है? आपके पास ऑप्शंस हैं अमेरिका, बांग्लादेश, इराक या फिर इटली। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अभी अमेरिका के नए राष्ट्रपति बन गए हैं जॉन जो बिडेन जो बिडेन जो अभी पिछले कौन थे? पिछले हमारे डोनाल्ड ट्रंप थे। इन्होंने 20 तारीख को शपथ ली थी, ठीक है। और कहाँ पर ली थी शपथ? वॉशिंगटन डीसी में शपथ ली थी। अब अमेरिका की बात आ गई तो ज़रूर हम डिस्कस करेंगे अमेरिका। अमेरिका की राजधानी है वॉशिंगटन डीसी। राष्ट्रपति हैं जॉन बिडेन जो कि फोर्टी सिक्स्थ नंबर के हैं और करेंसी है यहाँ की डॉलर। पहले राष्ट्रपति कौन थे? डोनाल्ड ट्रंप। अभी बन गए हैं जो बिडेन जो कि फोर्टी सिक्स नंबर के हैं। आपको याद रखना है, कभी-कभी ऐसा पूछ दिया जा, पूछ देता है कि जो अमेरिका के राष्ट्रपति हैं उनका कौन सा, कौन से नंबर के वो राष्ट्रपति हैं, ठीक है। पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप थे और इन्होंने जो बिडेन ने 20 जनवरी 2021 को वॉशिंगटन डीसी में शपथ ली थी। और ये, ये जो, ये जो राष्ट्रपति हैं ये सबसे अधिक उम्र के अमेरिकी राष्ट्रपति होंगे, सबसे अधिक उम्र। और इनकी उम्र कितनी है? 78, 78 साल में ये राष्ट्रपति बने हैं, इसीलिए सबसे अधिक उम्र के अमेरिकी राष्ट्रपति में जाने जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा अभी, नवीन, नवीन पटनायक और धर्मेश प्रधान ने किस राज्य में स्वच्छ बिंदुसार, बिंदुसार पहल शुरू की है? आपके पास ऑप्शंस हैं मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, उड़ीसा या फिर आंध्र प्रदेश। तो इसका करेक्ट आंसर है उड़ीसा। उड़ीसा में, उड़ीसा में नवीन पटनायक और धर्मेश प्रधान ने, प्रधान ने कौन सा क्या चीज़ शुरू की है? स्वच्छ, स्वच्छ बिंदुसार शुरू की है। अब यहाँ पे उड़ीसा की बात आ गई है और यहाँ पर नवीन पटनायक जो हैं ये उड़ीसा के हैं हमारे मुख्यमंत्री। तो ये भी आपको याद रखना है। उड़ीसा के बारे में हम सब कुछ जान लेते हैं। उड़ीसा, उड़ीसा की राजधानी है भुवनेश्वर। उड़ीसा के मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक और उड़ीसा के राज्यपाल है गणेशी लाल, ठीक है। केंद्रीय, अब यहाँ पे जो ये जो हमारे जो धर्मेश प्रधान है ये कौन है? केंद्रीय पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस के मंत्री हैं धर्मेंद्र धर्मेंद्र प्रधान। तो इनका नाम भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अभी किसने नई दिल्ली में तकनीकी आदान प्रदान के क्षेत्र को मजबूत बनाने के लिए एक समझौता एमओयू समझौता एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं? आपके पास ऑप्शन है सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय, रक्षा मंत्रालय या फिर रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन या फिर ए बी सी तीनों। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए बी सी तीनों। इन तीनों ने, इन तीनों मंत्रालयों ने क्या किया है, नई दिल्ली में तकनीकी आदान प्रदान के क्षेत्र को मजबूत बनाने के लिए एक एमओयू पे हस्ताक्षर किए हैं। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए बी सी तीनों। अब यहाँ पर सड़क परिवहन सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री कौन है? नितिन गडकरी। रक्षा मंत्री रक्षा मंत्री कौन है? राजनाथ सिंह। और यहाँ पर जो है डीआरडीओ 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 यहाँ पर है, डीआरडीओ का हमारा, ठीक है, यहाँ पर ये जो रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन है, इसी का इसका, इसको इंग्लिश में कहते हैं DRDO means defence research and development organisation. तो इन तीनों लोगों ने एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं। किस लिए हस्ताक्षर किए हैं? नई दिल्ली में तकनीकी को आदान प्रदान को मजबूत बनाने के लिए। अब यहाँ पे डीआरडीओ की बात आ गई तो डीआरडीओ को हम सारा चीज़ डिस्कस कर लेते हैं। डीआरडीओ डीआरडीओ का हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में और इसके हेड हैं जी सतीश रेड्डी। और इसकी स्थापना हुई थी 1958 में और किसने स्थापना की थी? विक्रम अम्बलाल साराभाई ने स्थापना की थी। और यहाँ पे इसका मोटो मोटो आपको याद रखना है, मोटो है स्ट्रेंथ इज इन साइंस। अगर इस मोटो को आप संस्कृत में बोलें तो होगा वलस्य मूलम विज्ञानम। ठीक है, इसकी स्थापना आपको याद रखना है, स्थापना 1958 में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अभी टी ट्वेंटी क्रिकेट में पाँच विकेट लेने वाले सबसे उम्र दराज गेंदबाज शांता मूर्ति बने हैं, ये किस राज्य के हैं? टी ट्वेंटी में पाँच विकेट लेने वाले, इनका नाम क्या है? शांता मूर्ति। शांता मूर्ति सबसे कम उम्र के खिलाड़ी बने हैं, ये किस राज्य के हैं बताना है आपको। आपके पास ऑप्शन है केरल, पौंडीचेरी, चंडीगढ़ या फिर इनमें से कोई नहीं। तो ये हैं पुडुचेरी के। पुडुचेरी के पुडुचेरी के जो क्रिकेटर हैं, ये पुडुचेरी के रहने वाले हैं, कौन है? शांता मूर्ति। इन्होंने टी ट्वेंटी क्रिकेट में पाँच विकेट लेने वाले सबसे कम उम्र के खिलाड़ी बन गए हैं। तो यहाँ पर पुडुचेरी की बात आ गई है तो हम ज़रूर इसके बारे में डिस्कस करेंगे। पौंडीचेरी, पौंडीचेरी की राजधानी है वो है पौंडीचेरी। पहले पहले बात तो ये जो राज्य है इसका नाम पुडुचेरी है और इसकी राजधानी पौंडीचेरी है। ठीक है, तो आपको ये चीज़ याद रखना है। मुख्यमंत्री वी वी नारायण स्वामी हैं और एलजी यहाँ के हैं तिमिल तमिलसाई सौंदरराजन। पहले यहाँ की जो एलजी थी वो थी किरण बेदी, अभी अभी उनके स्थान पर तमिलिसाई सौंदरराजन को एलजी बनाया गया है। पूर्व एलजी जो थी वो हमारी किरण बेदी थी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है अभी हमारा, अभी किसने मुंबई महानगर क्षेत्र विकास प्राधिकरण के लिए ड्राइवरलेस मेट्रो कार का अनावरण किया है? ड्राइवरलेस मेट्रो कार का, ठीक है, अनावरण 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 किसने किया है? आपके पास ऑप्शन है नरेंद्र मोदी, एम वेंकैया नायडू, राजनाथ सिंह या फिर रामनाथ कोविंद। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा नरेंद्र मोदी, सॉरी राजनाथ सिंह। राजनाथ सिंह इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। राजनाथ सिंह ने मुंबई महासागर क्षेत्र के विकास प्राधिकरण के लिए ड्राइवरलेस मेट्रो कार का अनावरण किया है। तो हमें कभी भी इनका नाम जब लेना है, राजनाथ सिंह का जब नाम लेना है तो आगे आपको उनके मंत्रालय का नाम लेना है। क्या है उनके मंत्रालय का नाम? रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह। अभी हमने इसके पहले पढ़ा था रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, जो जो मुंबई में मेट्रो के गलियारों पर तैनात रहेगी। ये जो है, जो जो विकास किया गया है ड्राइवरलेस मेट्रो कार का जो विकास किया गया है, ये कहाँ पर रहेगी? मेट्रो मेट्रो ट्रेन के जो गलियारे होते हैं वहाँ पर इसको तैनात किया जाएगा। तो इसका आंसर क्या है? राजनाथ सिंह ने, राजनाथ सिंह ने अनावरण किया है। अभी किस राज्य के पूर्व राज्यपाल माता प्रसाद का निधन हो गया है? अब आपको बताना है यहाँ पे ऑप्शन से पूर्व राज्यपाल थे माता प्रसाद, वो किस राज्य के थे? अरुणाचल प्रदेश, आंध्र प्रदेश, हिमाचल प्रदेश या फिर उत्तर प्रदेश। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश के पूर्व राज्यपाल माता प्रसाद का निधन हो गया है। इनका इनका आपको नाम याद रखना है क्योंकि ये हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल रह चुके थे। अब आ गई हिमाचल प्रदेश की बात, तो हिमाचल प्रदेश के बारे में हम जरूर डिस्कस करेंगे। यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश की राजधानी है ईटानगर, मुख्यमंत्री हैं पेमा खांडू और राज्यपाल हैं ब्रिगेडियर बी डी मिश्रा। और अरुणाचल प्रदेश को लैंड ऑफ राइजिंग सन भी कहा जाता है, आपको ये भी याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अभी किस देश ने चीनी स्मार्टफोन Xiaomi कॉप्स को और थर्ड सबसे बड़े तेल कंपनी को ब्लैक लिस्ट किया है? चीन की दोनों कंपनियां हैं, कौन-कौन सी? Xiaomi, Xiaomi कॉर्पोरेट और थर्ड जो बड़े तेल कंपनी है उनको ब्लैक लिस्ट किया है। किसने किया है? आपके पास ऑप्शंस है बांग्लादेश, भारत, अमेरिका या फिर पाकिस्तान। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अमेरिका। अमेरिका देश ने चीनी smartphone Xiaomi corps and corporation and third, third, third सबसे बड़े तेल कंपनी को ब्लैकलिस्ट किया है। अब यहाँ पर आ गई अमेरिका की बात, हम अमेरिका के बारे में ज़रूर डिस्कस करेंगे। अमेरिका, अमेरिका की राजधानी है वॉशिंगटन डीसी और राष्ट्रपति अभी बने हैं, यानी अभी हमने ये डिस्कस किया था कि कौन बने हैं राष्ट्रपति, जो बिडेन, जो कि 46 नंबर के राष्ट्रपति हैं और करेंसी है अमेरिका की यूएस डॉलर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अभी केंद्रीय मंत्रालय ने भारत और किसके साथ मिलकर सौर ऊर्जा के क्षेत्र में सहयोग समझौते को मंजूरी दी है? केंद्रीय मंत्रालय भारत केंद्रीय मंत्रालय ने भारत और किसके साथ, है ना, किसके साथ की है? आपके पास ऑप्शंस हैं इराक, ईरान, उज्बेकिस्तान या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उज्बेकिस्तान। मीन्स केंद्रीय मंत्रालय ने भारत और उज्बेकिस्तान के साथ मिलकर क्या, कौन सी ऊर्जा, सौर ऊर्जा के क्षेत्र में सहयोग को, समझौते को मंजूरी दी है। अब यहाँ पर आ गई ये बात उज्बेकिस्तान की, हम उसके बारे में डिस्कस करेंगे। उज्बेकिस्तान, उज्बेकिस्तान की राजधानी है ताशकंद। उज्बेकिस्तान के राष्ट्रपति हैं शाशवक मिर्जियोयेव और मुद्रा, मुद्रा है उज्बेकिस्तान सोम, उज्बेकिस्तानी सोम। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है अभी हमारा, अभी किस मंत्रालय ने 2021 के लिए डिजिटल कैलेंडर और डायरी लॉन्च की है? डिजिटल कैलेंडर और डायरी लॉन्च किया है किस मंत्रालय ने किया है? आपके पास ऑप्शन है कपड़ा मंत्रालय, शिक्षा मंत्रालय, सूचना सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय ने क्या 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 लॉन्च किया है? डिजिटल कैलेंडर और डायरी लॉन्च की है। सूचना मंत्रालय, अब यहाँ के अब मंत्री कौन है? सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के मंत्री कौन है? प्रकाश जावड़ेकर। तो इनका नाम आपको याद रखना है। कैसे आप ना लें, नाम लेंगे प्रकाश जावड़ेकर का? सूचना एवं प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अभी किस राज्य के सरकार ने ड्रैगन फल को ड्रैगन फल को नाम बदलकर कमलम रखने का फैसला किया है? तो आपके पास ऑप्शन है यहाँ पे गुजरात, राजस्थान, उड़ीसा या फिर उत्तर प्रदेश। तो यहाँ पर आ, इसका आंसर हो जाएगा गुजरात। गुजरात राज्य की सरकार ने ड्रैगन फल, वहाँ पे एक ड्रैगन फल पाया जाता है जो कि कच्छ में उगता था, उस ड्रैगन फल का नाम बदलकर क्या रखा जाएगा? कमलम रखने के लिए अभी इन्होंने आवेदन कर दिया है। अब अगर वो पास हो जाता है तो उसका नाम बदल दिया जाएगा। तो गुजरात की बात आ गई है तो गुजरात के बारे में हम जरूर डिस्कस करेंगे। गुजरात, गुजरात की राजधानी है गांधीनगर। गुजरात के मुख्यमंत्री हैं विजय रूपाणी और गुजरात के राज्यपाल हैं देवव्रत। और ये कच्छ में उगने वाला फल है, ये मैंने पहले ही बता दिया था कि कच्छ में उगने वाला फल है जिसका नाम बदलकर क्या रखा जाएगा? कमलम। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम Skoch Skoch chief minister of the year award से किसे सम्मानित किया गया है? नेक्स्ट यहाँ पे आपके पास ऑप्शन है Pema Khandu, Vijay Rupani, D Y S Jagan Mohan Reddy या सर्बानंद सोनोवाल। ये सारे के सारे यहाँ पर मैंने चीफ मिनिस्टर ही के ही नाम लिखे हैं। अब यहाँ पर इस Skoch chief minister of the year नामित किया गया है D Y S Jagan Mohan Reddy को, इनको सम्मानित किया गया है इस पुरस्कार से। तो हमें पता होना चाहिए कि ये किस राज्य के मुख्यमंत्री हैं। तो यहाँ पर यहाँ पर मुख्यमंत्री हैं ये डी वाई एस जगन मोहन रेड्डी मुख्यमंत्री हैं आंध्र प्रदेश के। आंध्र प्रदेश आंध्र प्रदेश की राजधानी है अमरावती और राज्यपाल राज्यपाल का नाम भी आपको याद रखना है विश्वभूषण हरिचंद्रन, ठीक है। और ये जो पेमा खांडू, मैंने जो फर्स्ट ऑप्शन लिखा है, पेमा खांडू है अरुणाचल प्रदेश की मुख्यमंत्री, विजय रूपाणी विजय रूपाणी है गुजरात के मुख्यमंत्री और सर्वानंद सोनोवाल हैं असम के मुख्यमंत्री। तो सबके मुख्यमंत्रियों के नाम आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अभी किस देश के प्रधानमंत्री, किस देश ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को जी सेवन शिखर सम्मेलन में भाग लेने के लिए आमंत्रित किया है? आपके पास ऑप्शन है अमेरिका, फ्रांस, यूनाइटेड किंगडम या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यूनाइटेड किंगडम। यूनाइटेड किंगडम के देश, यूनाइटेड किंगडम के प्रधानमंत्री ने, प्रधानमंत्री को नरेंद्र नरेंद्र मोदी को जी सेवन जी सेवन शिखर सम्मेलन में भाग लेने के लिए आमंत्रित किया है। अब यहाँ पे यूनाइटेड किंगडम की बात आ गई, हम जरूर डिस्कस करेंगे यहाँ पर। United Kingdom United Kingdom Bharat, United Kingdom की राजधानी है लंदन और यहाँ की जो रानी है, सम्राज्ञी है, वो है एलिजाबेथ द्वितीय और करेंसी है पाउंड स्टर्लिंग। प्रधानमंत्री का नाम भी याद रखना है क्योंकि प्रधानमंत्री ने ही इन्हें क्या किया है, आमंत्रित किया है। प्रधानमंत्री हैं यूनाइटेड किंगडम के प्रधानमंत्री हैं बोरिस जॉनसन, ठीक है। अब यहाँ पर यूनाइटेड किंग, यहाँ पे अब हम जी सेवन के बारे में थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। भारत के अलावा, भारत के अलावा और किस किस को इन्होंने अतिथि अतिथि देशों के रूप में इन्होंने आमंत्रित किया है? यूनाइटेड किंगडम ने भारत को भी किया है, ऑस्ट्रेलिया और दक्षिण कोरिया, इन तीन दे, तीन देशों को इन्होंने आमंत्रण भेजा है इसमें अतिथि बनने के लिए। अब जी सेवन जी सेवन में सेवन देश सेवन देश शामिल है, जिसके अंदर है Canada, France, Germany, Italy, Japan, United Kingdom और संयुक्त राज्य अमेरिका। ये सात ये सात देश हैं जो जी सेवन में, इसमें भारत नहीं है, फिर भी उन्होंने वहाँ के प्रधानमंत्री ने बोरिस जॉनसन ने भारत यहाँ पे हमारे नरेंद्र मोदी को इसमें इनवाइट कर रहा किया है, ठीक है। किसके रूप में? अतिथि देशों, ये तीन देशों को इन्होंने इनवाइट किया है, भारत, ऑस्ट्रेलिया और दक्षिण कोरिया। कभी आपको ऑप्शन में ऐसे क्वेश्चंस भी आ सकते हैं कि किन किन देशों को यूनाइटेड किंगडम में आमंत्रित किया था, ठीक है। तो आपके पास ऑप्शंस रहेंगे तो आप जल्दी से टिक लगा सकते हैं, इसलिए मैं सारा का सारा यहाँ का फैक्ट बताती हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अभी कंचोत त्यौहार कहाँ मनाया गया है? यहाँ पे आपके पास ऑप्शंस हैं नई दिल्ली, जम्मू एंड कश्मीर, उत्तर प्रदेश या फिर महाराष्ट्र। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जम्मू एंड कश्मीर। जम्मू एंड कश्मीर में कंचोत त्यौहार मनाया गया है। अब यहाँ पे जम्मू एंड कश्मीर की बात फिर से आ गई है तो हम फिर से डिस्कस करेंगे। जम्मू एंड कश्मीर की राजधानी है श्रीनगर, जो कि समर में होती है, और जम्मू जम्मू मतलब शीत शीत में इसकी राजधानी जम्मू बन जाती है। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा है और यहाँ पर दाचीगाम दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान है, सलीम अली राष्ट्रीय उद्यान है और डल झील यहाँ पर से फेमस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अभी कॉप कॉप ट्वेंटी सिक्स का आयोजन किस देश में किया जाएगा? कॉप कॉप ट्वेंटी सिक्स आयोजन हो रहा है और वो बताना है किस देश में आयोजन हो रहा है इसका। आपके पास ऑप्शन है फ्रांस, ब्रिटेन, अमेरिका या फिर फ्रांस। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ब्रिटेन। ब्रिटेन में कॉप ट्वेंटी सिक्स का आयोजन किया जा रहा है ब्रिटेन। अब ब्रिटेन की राजधानी है लंदन। अभी हमने डिस्कस किया था यूनाइटेड किंगडम में ही आता है ब्रिटेन, तो यहाँ की राजधानी है लंदन, क्वीन है एलिजाबेथ, करेंसी पाउंड स्टर्लिंग। और यहाँ पे United Nation climate change conference को कहा जाता है कॉप ट्वेंटी सिक्स। कॉप ट्वेंटी सिक्स है क्या? कॉप ट्वेंटी सिक्स एक कॉन्फ्रेंसिंग है जिसको जो किस लिए होती है, यूनाइटेड नेशन क्लाइमेट चेंज के लिए कॉन्फ्रेंसिंग होती है, जिसको कॉप ट्वेंटी सिक्स नाम दिया गया है। ये अभी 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 ये होल्ड हो रहा है ग्लासगो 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 स्कॉटलैंड में ये अभी हेल्ड हो रहा है। और ये कब से कब तक चलेगा? एक एक से बारह नवंबर 2021 में चलेगा। ये आयोजित होगा नव, एक नवंबर एक नवंबर से बारह नवंबर के बीच आयोजित होगा। इसके under the under the under the presidency of United Kingdom, United Kingdom के अंदर ही इसको इसको क्या किया जाता है, हेल्ड किया जाता है। और यहाँ के जो प्रेसिडेंट हैं आलोक शर्मा, आलोक शर्मा वो अभी नरेंद्र मोदी से मिले थे, इसलिए ये न्यूज़ बहुत चर्चित में है कॉप ट्वेंटी सिक्स। यहाँ के जो प्रेसिडेंट है आलोक शर्मा वो अभी मिलने आए थे नरेंद्र मोदी से, तो इसलिए आपको ये ये आपको Current Affairs में याद रखना है कि कॉप ट्वेंटी सिक्स होता क्या है और कौन है इसका, कि कहाँ पे ये आयोजित हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत ने किसकी, भारत ने किस किसकी जयंती को वर्ष, किसकी जयंती वर्ष को पराक्रम दिवस के रूप में मनाने का निर्णय किया? आपके पास ऑप्शंस है सुभाष चंद्र बोस, सरदार वल्लभ भाई पटेल, मंगल पांडे या फिर इनमें से कोई नहीं। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सुभाष चंद्र बोस। सुभाष चंद्र बोस की जयंती जो वर्ष होता है उन उसको किसके रूप में मनाया जाएगा? पराक्रम दिवस के रूप में मनाने का निर्णय किया है। अब ये निर्णय क्यों हुआ है? क्योंकि सुभाष चंद्र बोस की जयंती होती है ट्वेंटी थर्ड जनवरी को होती है। युवाओं को प्रेरित करने के लिए इसको पराक्रम दिवस के रूप में मनाया जाएगा। और इनके कोट्स थे, जो हमारे सुभाष चंद्र बोस थे, इनके क्या कोट्स थे, इन्होंने क्या नारा लगाया था, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। और दूसरा नारा था कि स्वतंत्रता नहीं दी, स्वतंत्रता नहीं दी जाती, ली जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर आपके उनके कोट्स भी याद रखने हैं। ये थे हमारे आज के क्वेश्चन। अब हम डिस्कस करेंगे हमारा प्रीवियस क्वेश्चन। प्रीवियस क्वेश्चन क्या था हमारा? अभी राष्ट्रीय संस्कृत महोत्सव 2021 कहाँ शुरू किया जा रहा है? आपके पास ऑप्शन है पश्चिम बंगाल, केरल, मध्य प्रदेश या फिर उत्तर प्रदेश। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल में राष्ट्रीय संस्कृत महोत्सव 2021 शुरू हुआ है, शुरू हो शुरू किया जा रहा है। अब यहाँ पे पश्चिम बंगाल की बात आ गई है तो हम उसके बारे में ज़रूर डिस्कस करेंगे। पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल की राजधानी है कोलकाता, मुख्यमंत्री हैं ममता बनर्जी और राज्यपाल हैं जगदीप धनखड़। तो ये था हमारा प्रीवियस क्वेश्चन जिसको हमने डिस्कस कर लिया है और आई होप आपने इसका आंसर ज़रूर प्रीवियस वीडियो में दिया होगा, ठीक है। और आज के लिए आपके पास आज का क्वेश्चन है कि अभी भारतीय सेना ने किस राज्य में सबसे ऊंचा तिरंगा, जिसका नाम क्या है, आइकॉनिक नेशनल फ्लैग की आधारशिला रखी है। आपको बताना है किस राज्य में रखी है हमारे भारतीय नौसेना ने, भारतीय सेना ने। आपके पास ऑप्शन है गोवा, जम्मू एंड कश्मीर, लद्दाख या फिर इनमें से कोई नहीं। ये हमारा जो क्वेश्चन होता है ये हमारे प्रीवियस वीडियो से रिलेटेड होता है। अगर आपने वीडियो, आप वीडियो लगातार देखते आ रहे हैं तो आप टुडेज़ क्वेश्चन फॉर यू को ज़रूर आप आंसर कर पाएंगे और कमेंट कर पाएंगे आप हम। तो ये था हमारा आज का वीडियो। Thank you friends.